तो motivation letter को लिखने के कुछ तरीके आज मैं आपको बताने वाला हूँ और नोटबुक अपने पास रख लें, देख लें कि आपने motivation कैसे लेनी है और फिर स्टार्ट कर दें अपना motivation letter लिखना। आज इस motivation letter की वीडियो के अंदर आपको ए टू ज़ी सारे पॉइंट्स आपकी स्क्रीन पे मैं बताने वाला हूँ। आपने लिखते जाना है, आपका motivation letter इतना ज़बरदस्त और कमाल रेडी होगा ना, बिलीव मी, आप कहेंगे कि वाह बाबा कमाल कर देता है। So let's jump into it. जी तो अस्सलाम वालेकुम, होपफुली आपको पसंद आया होगा पिछला व्लॉग भी। अब हम scholarship के बारे में बात करने वाले हैं। Scholarship के लिए ख़ास तौर पे जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है, जिसको मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट बोलूँगा, वो होता है आपका letter of motivation, जिसे हम statement of purpose भी बोलते हैं, कवर लेटर भी बोलते हैं, एंड letter of motivation को motivation letter भी बोला जाता है। तो ये कुछ नाम है। अब आपको letter of motivation बनाने के लिए कुछ तो motivation चाहिए होगी ना, तो एक motivation मैं आपको देता हूँ आज। ये जो मेरे पीछे आप यूनिवर्सिटी देख रहे हैं, this is E T H university, Zurich की बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है और दुनिया में ये तकरीबन मैं कहूँगा कि पहले टॉप टेन यूनिवर्सिटीज़ के अंदर हमेशा आती है। एग्रीकल्चर में ये सेकंड नंबर पे, आप इसकी क्यू एस की रैंकिंग भी देख सकते हैं। ऑन the other side अगर मैं आपको एक बात बोलूँ, scholarship के लिए जब भी आपने अप्लाई करना है तो motivation आपकी होना बहुत ज़रूरी है। बहुत ज़्यादा लोग हैं जिनको motivation ज़रा नहीं होती, लेकिन वो अप्लाई करना स्टार्ट कर देते हैं। जी तो जनाब, जब भी आप motivation letter लिखते हैं ना, तो उसको सबसे पहले आपने देखना है कि जिस यूनिवर्सिटी के अंदर आप scholarship पे अप्लाई कर रहे हैं या यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, उन्होंने रिक्वायरमेंट कितनी की है। यूजुअली motivation letter के लिए जो रिक्वायरमेंट होती है वो एक पेज होता है या दो पेज होते हैं। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आपने कितने पेजेस का motivation letter लिखना है। पेजेस का मामला क्लियर हो गया। Now the next thing is, आपने सबसे पहले motivation letter को लिखने से भी पहले ना आपने डिज़ाइन करना है कि motivation letter में मैं क्या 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 ऐड करूं, और डिज़ाइनिंग को हम ड्राफ्टिंग बोलते हैं। अब ड्राफ्टिंग के लिए सबसे पहला काम ये होता है कि आपने लिखना कुछ नहीं है, सिर्फ बुलेट पॉइंट्स देने हैं। फॉर एग्जांपल आप एक खाली पेज पकड़ें ए फोर का, अगर आपके पास नहीं है वीडियो को यहीं पे पॉज करें और प्लीज़ एक खाली पेज ए फोर साइज़ का अपने पास ले आएँ। किसी की कॉपी से ना फाड़िएगा, फोटो स्टेट पे भी जाना पड़ता है, तो प्लीज़ गो अहेड अपना ए फोर का पेज लें। ओके जी, तो आपने अपना motivation letter लिखने के लिए ए फोर पेज ले आए होंगे। यहाँ पे हवा काफ़ी चल रही है और motivation मेरी भी हाई है आज आपको motivation letter बताने के। So now the next thing is, अपने ए फोर पेज के ऊपर सबसे पहले अपना नाम लिखें, जिस प्रोग्राम या जिस scholarship के लिए अप्लाई करने वाले हैं उसका टाइटल लिखें। टाइटल लिखने के बाद जो अगली चीज़ है उसी प्रोग्राम के बारे में आपने ये लिखना है कि किस इंस्टीट्यूट में वो प्रोग्राम दिया जा रहा है। उस प्रोग्राम को बताते हुए आपने फिर बात करनी है कि मैं इस प्रोग्राम में या इस scholarship के लिए क्यों इतना इम्पोर्टेंट हूँ।
और उस इम्पॉर्टेंट एक लाइनर के अंदर आपने उनकी जो अटेंशन है उसे ग्रैब करना है। तो पहला काम है अपनी पहली लाइन लिखना motivation letter की, और उसको लिखने के लिए आपने अपना डिज़ाइन करना है। अब आपको इसकी मैं एग्जांपल देता हूँ। जब भी आप कोई motivation letter लिख रहे होते हैं ना, तो वन लाइनर पहला क्यों ज़रूरी है? उस एक वन लाइनर के अंदर आप लोगों को बताते हैं जो सिलेक्शन कमेटी है कि यार मेरे में ये स्किल है और आपके इस प्रोग्राम या इस एक फील्ड या scholarship के अंदर ये वाली स्किल रिक्वायर्ड है। So what I am offering is कि ये स्किल आपके जो रिक्वायरमेंट है इसके साथ मैच करती है, और मेरा लॉन्ग टर्म गोल भी ये है और इस प्रोग्राम का या scholarship का लॉन्ग टर्म गोल भी ये है। दोनों मैच करते हैं और इन दोनों मैच शुदा वैल्यूज़ लॉन्ग टर्म गोल्स की वजह से मैं बेस्ट कैंडिडेट हूँ इस पोजीशन के लिए। तो कैसा लगा मेरा पहला वन लाइनर? और आपने भी इसी तरीके का पहला वन लाइनर सोचना है और ये motivation letter का स्टार्ट होगा। अच्छा, कमाल नहीं हो गया, पहला वन लाइनर आपने लिख भी लिया, और अगर आपने लिख लिया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं लिखा तो वीडियो को यहीं पे पॉज करें और पिछला अपना वन लाइनर लिखें motivation letter का। जब आप अब लिख लेंगे कि कौन से scholarship पे आप अप्लाई कर रहे हैं और आपकी वैल्यूज़ या लॉन्ग टर्म गोल कैसे उनके साथ मैच करते हैं, दैट वुड बी नाइस। अब बहुत ज़्यादा लोग ऐसे हैं कि वो कहते हैं हमें तो scholarship का ही नहीं पता। आपको अगर scholarship का नहीं पता कहाँ पे आपने अप्लाई करना है, तो मास्टर्स या PhD के scholarship को हंट करने के लिए आपको टॉप पे यहाँ पे एक लिंक आ रहा होगा, आपने उस लिंक को देखना है और अपने मास्टर्स या PhD के scholarship को पहले हंट करना है, फिर अपना motivation letter लिखना स्टार्ट करना है। अच्छा जी, आपने अपना scholarship ढूंढ लिया, motivation letter लिखना स्टार्ट कर दिया। अब इस ड्राफ्टिंग के दूसरे पैराग्राफ में, यानी कि जो motivation letter का आपका दूसरा पैराग्राफ है, पहले में आपने वन लाइनर लिखनी है, टाइटल लिखना है, आपका अपना नाम लिखना है और बताना है कि ये scholarship मेरे लिए क्यों ज़रूरी है। दूसरे पैराग्राफ में आपने दो चीज़ें लिखनी है। पहली चीज़ ये है कि आपका रीसेंट एक्सपीरियंस क्या है, यानी कि जब आप अप्लाई कर रहे हैं उस वक्त आपका रीसेंट एक्सपीरियंस क्या है और उस रीसेंट एक्सपीरियंस से पहले कौन सा एक्सपीरियंस था, उससे पहले क्या था और उससे पहले क्या था। तो आपने क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर के अंदर नीचे को जाना है। अब करना क्या है, जैसे अभी 2024 है, यानी कि 2024, 23, 22, 21, 20 और फिर पीछे जाना। एक्सपीरियंस के साथ साथ आपने एजुकेशन का भी लिखना है और ऐसा नहीं लिख देना कि मैंने PhD की है, मैंने Master की है या मैं बैचलर करके हटाऊँ। आपने बाकायदा बताना है जो मैंने किया है वो किस तरीके से इंपॉर्टेंट है and how it can help you. दूसरी बात ये आपने उसमें अंदर करनी है कि जो मैंने डिग्रीज़ की हैं, देखें आपने सीवी में लिखा हुआ है ऑलरेडी कि मेरे पास बैचलर्स की डिग्री है, फलां डिग्री है, फलां डिग्री है, वो आपके प्रोग्राम के साथ मैच कैसे करती है और यूजुअली वो जो मैच करने का तरीका है ना, that helps you a lot. तो ये काम आपने करना है, अपना क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर के अंदर सारी की सारी डिग्रीज लिखनी है। जी, तो दूसरे पैराग्राफ को लिखने के बाद आपने जाना है तीसरे पैराग्राफ में, और तीसरे पैराग्राफ के अंदर जो मेन चीज़ है उसके अंदर आपने देखना है कि किस तरीके से आपका motivation letter जा रहा है। और तीसरे पैराग्राफ में आपने जो उस जॉब की, scholarship की या जिस प्रोग्राम में आप अप्लाई कर रहे हैं उसकी रिक्वायरमेंट है, उसके मुताबिक आपने बताना है कि ये मेरे पास स्किल है। अगर उन्होंने कोई चीज़ रिक्वायर की, आपने बताना है कि ये मेरे पास है, और सिर्फ बता नहीं देना कि मेरे पास सब कुछ है, आपने बाकायदा उस चीज़ को डील भी करना है कि मेरे पास जो है वो इस, इस पेपर में मैंने पब्लिश किया हुआ है, या मैंने ये प्रोजेक्ट किया था वहाँ पे सीखी, या मेरा ये कैपस्टोन प्रोजेक्ट है। से फॉर एग्जांपल उस एक scholarship की रिक्वायरमेंट है कि आपको पाइथन आना चाहिए, तो पाइथन को सीखने के लिए आपने कहाँ से सीखा, कौन सी सर्टिफिकेशन ली, उसके तरीके से आप बताएंगे। अगर उनकी रिक्वायरमेंट है कि आर आना चाहिए तो आपको आर का पता होना चाहिए, और अगर आपको डिफरेंट किस्म के अदर सॉफ्टवेयर उन्होंने रिक्वायर किए हैं वो भी पता होना चाहिए। अगर स्किल्स डिफरेंट रिक्वायर हैं तो वो भी आपको आनी चाहिए। तो अगर कोई scholarship आपके साथ ये सारी चीज़ें मैच करता है, then you have to tell in the third paragraph कि ये सारा कुछ मेरे पास है, बट लाइन बाय लाइन, और लिखने का तरीका भी आपका आसान होगा, और आपको ये चीज़ें जब आप बताएंगे तो ऑब्वियसली जो बंदा पढ़ने वाला होगा वो उसको और भी कैची लगेगा। क्लियर होगी बात? अगर आपको क्लियर नहीं हुई तो इस वीडियो को पॉज करें, पिछला जितने मैंने बताया उसको देखें, उसके मुताबिक चलें एंड देन मूव फॉरवर्ड। ठीक है, अगर आप नहीं समझेंगे ना परेशान हो जाएंगे। समझ आई बात की? Let's see you in the next paragraph. Okay जी, अब बात करते हैं फोर्थ पैराग्राफ की। motivation letter के फोर्थ पैराग्राफ में आपने लिखना होता है कि जो स्किल्स आप इस scholarship के थ्रू ग्रैब करने वाले हैं वो कौन-कौन सी हैं। से for example after getting the admission into the master program जिस पे आप अप्लाई कर रहे हैं, या PhD का प्रोग्राम जिस पे आप अप्लाई कर रहे हैं, कौन-कौन सी स्किल्स आपके पास आने वाली है, और उन स्किल्स को आपने इस चौथे पैराग्राफ के अंदर लिखना है। फॉर एग्जांपल वो बता रहे हैं कि ये एक जो प्रोग्राम है ये सॉइल साइंस का प्रोग्राम है, तो आपको क्या आएगा, सॉइल साइंस की बेसिक्स आ जाएंगी, सॉइल साइंस की एडवांसमेंट आ जाएंगे एंड एनालिसिस आ जाएगा। अगर वो कहते हैं कि ये आईटी का प्रोग्राम है and then you will learn data science skills, तो आपको वो भी आ जाएगी। तो आपने इस फोर्थ पैराग्राफ में वो चीज़ें लिखनी है कि आप इस scholarship के थ्रू क्या-क्या जीत सकते हैं, ग्रैब कर सकते हैं, स्किल सीख सकते हैं, what you can actually get out of it. अब इसकी आखिरी लाइन के अंदर आपने एक चीज़ लिखनी होती है जिसमें बोला जाता है कि व्हाट यू कैन ऑफर, और यू कैन ऑफर का मतलब ये है कि जो आपके पास करंट स्किल्स हैं वो उस लैब, उस ग्रुप या उस यूनिवर्सिटी के लिए कैसे हेल्पफुल साबित हो सकती है। ये था चौथा पैराग्राफ। समझ आ गई इसकी? नहीं आई तो इसको रिपीट पे ज़रूर देखिएगा। चौथा पैराग्राफ आपने लिख लिया। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा पैराग्राफ लिखने के बाद आपको जाना है फिफ्थ पैराग्राफ पे, जो आपके पहले पेजर का लास्ट पाँच छः लाइनें होंगी या तीन चार लाइनें होंगी motivation letter की।
इसमें आपने क्या लिखना है, इसमें आपने अपनी पूरी स्टोरी जो आपने स्टार्ट किया उसको एंड करना है, but you have to say something regarding कि आप कहाँ से उठ के आए, किस तरीके से आपने सब कुछ सीखा, फ्यूचर में क्या करने वाले हैं, और अपना लॉन्ग टर्म गोल प्लान आपने बताना है। शॉर्ट टर्म आपने बता दिया होगा पिछले लेक्चर के अंदर या पिछले पैराग्राफ के अंदर, जिसके अंदर आपने बताया है कि इस एक motivation letter के थ्रू मैं क्या-क्या कंप्लीट करने वाला हूँ, मैं डिग्री को फिनिश करूँगा, मैं आपकी लैब को ये हेल्प आउट करूँगा। जो हमारा लास्ट पैराग्राफ है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, इसमें आपने लिखना है कि मेरा नाम फ़लाँ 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 जब स्टार्ट किया, मैं कहाँ से पढ़ा, कैसे आया, और अब इस यूनिवर्सिटी या इस scholarship में आने के बाद मैं कौन-कौन सी स्किल्स जो हैं सीखने के बाद फ्यूचर में लॉन्ग टर्म प्लान मेरा क्या है। आया कि मैं रिसर्च में रहना चाहता हूँ, एकेडेमिया में रहना चाहता हूँ, या whatever is your long term plan, you can actually mention that in the last paragraph. और इसको एंड ऐसे करना है कि बंदा क्यूरियस हो जाए कि यार ये कौन है जिसने motivation letter लिखा है, और उसको क्यूरियस करने के बाद वो आपसे कॉन्टैक्ट करे। लास्ट लाइन हमेशा मैं ये लिखता हूँ, if you want to know more about me, I am curious to have a Zoom meeting और any other meeting in future. या आप ये भी लिख सकते हैं कि इंटरव्यू के दौरान आप मुझसे और भी पूछ सकते हैं। आपने क्यूरोसिटी जगानी है और वहाँ पे छोड़ना है। Last but not the least, at the end आपने बेस्ट रिगार्ड्स या सिंसियरली योर्स लिखने के बाद नीचे motivation letter के अपने साइन करने हैं, अपने करेक्ट स्पेलिंग्स लिखने हैं अपने नाम के, and at the end you have to also mention the email address. Email address लिखना है, कोई व्हाट्सएप नंबर नहीं देना, nothing should be there, only your correct email address. और वो ईमेल एड्रेस आपका जीमेल का, आउटलुक का, या कोई भी हो सकता है, but that should be working email address. क्या ख्याल है, समझ आ गई है? तो पहले से लेके लास्ट पैराग्राफ तक ये आपका motivation letter है। और अगर आपने इसको और भी डिटेल में सीखना है तो टॉप पे आपको वीडियो नज़र आ जाएगी, या कमेंट सेक्शन के अंदर आपको मैं दे दूंगा, या Video Description के अंदर आपको दे दूंगा, जहां पे आप जाके पूरे का पूरा motivation letter सीख सकते हैं, जहां पे हमने वर्कशॉप करवाई हुई है। तो मज़ा आया इस वीडियो का? नहीं आया तो भाई इससे ज़्यादा मैं क्या motivation दे सकता हूँ कि दुनिया की टॉप नॉच की यूनिवर्सिटी की सीढ़ियों में बैठ के आपको motivation letter बनाना सिखा रहा हूँ। अब भी नहीं आपने सीखना तो कब सीखना है? ਰੋਂਦੇ ਰਹੋ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਜੇ ਅਪਲਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਅਪਲਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰੋਗੇ तो ਸਿਲੈਕਟ ਨਹੀਂ ਹੋਗੇ, ਸਿਲੈਕਟ ਨਹੀਂ ਹੋਗੇ तो यहाँ पे नहीं आओगे। Last but not the least, online earning का पीछा छोड़ दें, scholarship को हंट करना स्टार्ट करें। ऑनलाइन अर्निंग से सिर्फ आपका घर का चूल्हा अच्छा जल सकता है, लेकिन scholarship के साथ आपका घर का चूल्हा भी अच्छा जलेगा, आप दुनिया भी घूमेंगे और आप अपने आप को बहुत ज़्यादा ग्रो भी करेंगे। यहाँ तक आपको अगर क्लियर हो गया सब कुछ तो दैट्स ग्रेट। हवा इतनी चल रही है कि मेरे बाल भी उड़े हैं, बट एट द एंड इसी वीडियो को यहाँ पे ख़त्म करते हैं। अपना ख्याल रखिएगा, इस चैनल का भी। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम।